Hello friends, welcome to my YouTube channel Tadka Rasoi Me. आज हम बनाने वाले हैं भंडारे वाली आलू की सब्जी और पूरी। तो चलिए देखते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम सब्जी बना के तैयार करेंगे। तो उसके लिए हमने एक कढ़ाई को रखा है गर्म होने के लिए। इसमें हम डाल लेंगे ऑयल। तो मैंने यहाँ पे इसे सरसों के तेल में बनाया है, आप चाहें तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तेल हो गया हमारा अच्छे से गर्म। तो इसमें हम डाल देंगे एक टुकड़ा दालचीनी, साथ ही डाल देंगे दो तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, चार पांच डाल देंगे हम लौंग। तो ये सब अच्छे से थोड़ा सा भुन गए हैं। तो अब इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच इतना जीरा। अब इस डिश में डाल देंगे हम अदरक और मिर्च को इसे क्रश करके हमने यहाँ पे डाला है, यानी एक हरी मिर्च और एक टुकड़ा अदरक को हमने इसे क्रश करके डाला है। जितना तीखा खाने हो उस अनुसार आप मिर्च को यहाँ पे डाल लें। तो अदरक और मिर्च का हमने यहाँ पे कच्चापन निकाल लिया, यानी कि उसे थोड़ा सा हमने पका लिया है। तो अब इसमें हम डाल लेंगे बारीक कटा टमाटर। तो मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज के टमाटर को बारीक कट करके डाला है। टमाटर हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए इसके लिए हम यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल देंगे। तो हमने यहाँ पे ये नमक को डाल लिया है। अब इसे हम मिला लेते हैं। गैस का फ्लेम हम लो कर देते हैं। लो फ्लेम पे ही हम टमाटर को सॉफ्ट होने देते हैं। तब तक हम इसके लिए एक मसाला तैयार करते हैं दही वाला। तो इधर हमने एक बाउल लिया है, इसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून दही, यानी कि चम्मच से हम चार चम्मच दही डालेंगे। अब इसे डाल लेंगे हम हल्दी पाउडर, साथ ही डाल लेंगे इसमें हम लाल मिर्च पाउडर। तो मैं यहाँ पे ये काश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ जो कि तीखा कम होता है, इससे कलर अच्छा आता है। इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर, सौंफ पाउडर, साथ ही डालेंगे हम भुना हुआ जीरा पाउडर और ये थोड़ी सी काली मिर्च। इन सभी को हम मिला लेते हैं। तो सौंफ को भी हमने यहाँ पे हल्का सा रोस्ट करके उसे अपने पाउडर बनाया था। तो इन सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। अब तक हमारे टमाटर भी सॉफ्ट हो चुके होंगे। तो चलिए देखते हैं उधर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, टमाटर भी हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब इसमें हम डाल लेंगे अपना दही वाला मसाला। और हाँ फ्रेंड्स, गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे। तो एक बार हमने यहाँ पे इसे मिला लेना है। फिर बाकी कटोरी में जो हमने वही मसाला दही वाला बचा है उसको भी हम डाल लेंगे। तो इसे हम लो फ्लेम पे ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे, नहीं तो अगर हम गैस का फ्लेम हाई रखेंगे तो हमारी जो दही है वो फट जाएगी। तो बस इसे हमने यहाँ पे मिला लिया है। तो बाकी बचे मसाले को भी मैं यहाँ पे डाल लेती हूँ कढ़ाई में। लो फ्लेम पे ही हम मसाले को अच्छे से एक मिनट के लिए भून लेंगे। अब इसी के साथ में इसी स्टेज पे हम ऐड कर लेंगे यहाँ पे कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी को भी हमने ड्राई रोस्ट करके इस्तेमाल किया है।
यानी कसूरी मेथी को हमने थोड़ा सा यहाँ पे भून के डाला है। तो इसे भी मिला लेते हैं और मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे। तो एक मिनट के लिए हमने मसाले को भून लिया है। अब हम गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर लेंगे और मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे। करीब एक मिनट के लिए मसाले को और भून लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें से देखिए ऑयल एकदम अलग हो रहा है। तो इस स्टेज में अब हम डाल देंगे इसमें बॉयल किए हुए आलू। तो आलू को हम ऐसे थोड़े बड़े पीसेस में ही तोड़ के डालेंगे, एकदम इसको मैश करके न डालें। जैसे भंडारे वाली सब्जी में होते हैं ना, थोड़े आलू बड़े और छोटे ऐसे पीसेस मिलते हैं ना हमें, बिल्कुल वैसे ही। यदि कोई ज़्यादा बड़े टूट जाए तो कोई बात नहीं, हम उसे बाद में चलाते समय उसे हम तोड़ लेंगे स्पेचुला से। तो हमने यहाँ पे पाँच मीडियम साइज़ के आलू का इस्तेमाल किया है। तो अब आलू को हमें अच्छे से मसाले के साथ में भुनना है। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखना है और इसे मसाले के साथ में हम अच्छे से भुनेंगे। यदि इसी स्टेज में हमने यहाँ पे पानी ऐड कर दिया तो हमारी सब्जी में वो टेस्ट नहीं रहेगा भंडारे वाला, यानी वही सब्जी में अच्छा सा टेस्ट नहीं आएगा। तो इसके लिए मसाले को अच्छे से यहाँ पे भून ले आलू के साथ में। तो इसे हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे और जो देखिए जो थोड़े बड़े पीसेस हैं उसको हम ऐसे स्पेचुला से ऐसे थोड़ा तोड़ देंगे। एकदम आलूओं को हमें मैश बिल्कुल भी नहीं करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने आलू को मसाले के साथ में अच्छे से ऐसे भून लिया है। तो ये देखिए मसाले में कैसे अच्छे से एकदम लटपट गए हैं। कढ़ाई को देखिए कैसे छोड़ दे रहा है। तो अब इस स्टेज में हम डाल लेंगे पानी। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट हमारा आलू भुन गया है ना। तो बस अब बिना किसी देरी के अब इसमें हम डाल लेते हैं पानी। तो अभी इस स्टेज में हम इस पानी को डाल लेते हैं और एक बार इसे मिला के चेक करेंगे, फिर उस अनुसार हम पानी को और डाल लेंगे। आप जितनी ग्रेवी रखनी चाहें उस अनुसार यहाँ पे पानी को डाल लें। लेकिन हम बना रहे हैं यहाँ पे भंडारे वाली आलू की सब्जी, तो उसके लिए जो भंडारे वाली सब्जी होती है वो थोड़ी रसीली ही होती है, तो इसलिए उसके लिए हम यहाँ पे थोड़ा और पानी डालेंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी। तो हमने यहाँ पे पानी को डाल लिया है। अब इसमें हम डाल लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब इसे हम ढक देते हैं और एक अच्छा सा उबाल आने देंगे इसमें हम, यानी कि अच्छे से सब्जी में उबाल आएगा, जिससे कि सब्जी हमारी अच्छे से पक जाएगी। तो दो तीन मिनट के लिए हम सब्जी को पकने देंगे। गैस का फ्लेम हमने लो टू मीडियम ही रखा है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सब्जी में कितने अच्छे से उबाल आ रहा है। तो अब हम लिड को हटा लेते हैं और अब इस स्टेज में हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे गरम मसाला। तो हमने ये गरम मसाला को डाल लिया है। फिर से इसे हम ढक देंगे और दो मिनट के लिए इसे हम और पकने देंगे।
तो दो मिनट हो गए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, सब्ज़ी हमारी अच्छे से पक गई है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ़ कर लेंगे और यहाँ पे हम ऐड कर लेंगे बारीक कटा हरा धनिया। तो ये हमने सब्ज़ी में बारीक कटा हरा धनिया डाल लिया है। तो अब इस सब्ज़ी में हम इसका और भी टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें हम लगाएँगे एक तड़का। तो तड़का लगाने के लिए तड़का पैन में हमने डाला है घी। घी को बस हमें मेल्ट करना है, उसे ज़्यादा गर्म हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। तो इस तड़के से आपकी जो सब्ज़ी का स्वाद है एकदम भंडारे वाला और बहुत ही टेस्टी आपकी सब्ज़ी लगेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बस घी जैसे ही मेल्ट हुआ है, बस अब इसमें हम हींग ऐड कर देंगे और इसे हम हींग को थोड़ा सा पका लेंगे, यानी जो झाग आ रहा है वो हींग अच्छे से पक जाने के बाद झाग आना बंद हो जाएगा। तो बस जो हमारी हींग है वो अच्छे से पक जाएगी और इस तड़के को हम डाल लेंगे सब्ज़ी में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कैसे जो झाग है वो धीरे धीरे कम हो रही है, यानी कि हींग हमारी जो है अच्छे से पक रही है। तो बस हींग हमारी अच्छे से पक गई। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इस तड़के को हम डाल लेंगे सब्जी में। तो बस ये हमने यहाँ पे सब्जी में इस तड़के को डाल लेना है और तुरंत ही हमें इसे कवर कर देना है, यानी ढक देना है। तो बस सब्जी हमारी बनके तैयार हो गई है। अब चलिए हम पूरी के लिए अब तैयारी करते हैं। तो पूरी बनाने के लिए हमने यहाँ पे आटा लिया है। इसमें हम डाल लेंगे थोड़ा सा नमक, साथ ही डालेंगे हम थोड़ी सी अजवाइन। तो अजवाइन को हम थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे। तो ये हमने यहाँ पे अजवाइन को थोड़ा सा क्रश करके डाल लिया है। अब इस सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका डो तैयार करेंगे। तो इसका डो जो है हमें टाइट ही तैयार करना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका टाइट डो तैयार करना है हमें। एक साथ ज़्यादा पानी बिल्कुल भी न डालें। तो बिल्कुल इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका टाइट डो हमें तैयार करना है। तभी हमारी पूड़ी जो है वो एकदम खस्ता और सॉफ्ट एकदम बनेगी और अच्छे से वो फूलेगी भी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे डो लगा लिया है। अब इसे हम थोड़ा सा ऐसे मसल लेंगे, यानी आटे को तो हमने बाइंड कर लिया है। अब हमें डो को थोड़ा मसल लेना है। तो अब इस स्टेज में हम थोड़ा सा डो को ऐसे ऐसे मसल के थोड़ा उसे फैला लेंगे और उस पर हम डालेंगे ऑयल। तो इस तरह से देखिए बिल्कुल हमें ऐसे हमने इतना मसल लिया है। तो अब इसमें हम ऑयल डालेंगे और उसके साथ हम इसे डो को मसलेंगे। तो यहाँ पे हमने ये डेढ़ चम्मच ऑयल डाला है।
अब इसे हम अच्छे से ऑयल के साथ में अच्छे से इसे मसल लेंगे, जिससे कि जो हमारा डो है एकदम सॉफ्ट, एकदम स्मूथ हो जाएगा, यानी एकदम चिकना दिखेगा ये। तब तक हमें इसे अच्छे से मसल लेना है, तभी तो हमारी पूरी जो है एकदम अच्छी बनेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना एकदम मस्त आटा दिख रहा है ना, एकदम सॉफ्ट, एकदम स्मूथ। तो बिल्कुल इस तरह से हमने यहाँ पे पूरी का आटा तैयार कर लिया है। तो अब हम चलते हैं पूरी बनाने के प्रोसेस में। तो उसके लिए सबसे पहले हमें पूरी बनाने के लिए उसके हमें पेड़े तैयार करने हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा पोर्शन लेके उसको हम छोटे छोटे टुकड़े में तोड़ लेंगे। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें इसे छोटे छोटे टुकड़े में तोड़ लेना है और बाकी को इसे आटे के साथ में जैसे हमने जो टुकड़े को तोड़ा है उसको हम इसे गीले कॉटन के कपड़े से ढक देंगे जिससे कि वो सूखे ना। और ऐसे एक टुकड़े को लेके उसके हम इसे पेड़ा बनाएँगे और इस पे से हम हल्का सा ऑयल लगा लेंगे। आप चाहें तो आटा लगा के भी इसे बेल सकते हैं, बट मैं यहाँ पे इसे ऑयल लगा के ही बेल लूँगी। तो बस इसे हमें पूरी की तरह बेल लेना है। तो इसी तरह से सभी पूरियों को हमें बना के तैयार करना है। तो इस पूरी को बनाने के लिए आप ये ध्यान रखें कि कहीं आप मोटा पतला ना करें, यानी कि बीच में मोटा किनारे पतला या फिर किनारे मोटा बीच में पतला बिल्कुल भी ना करें। तो एक पूरी को हमने बना लिया है। इसी तरह से हमें सभी को बना के तैयार करना है। तो फिर से हमने एक टुकड़े को लिया और उसका हम ऐसे पेड़ा बना लेंगे और इस पर हम ऑयल लगा लेंगे। आप चाहें तो सूखा आटा भी लगा के इसे बेल सकते हैं, बट मैं यहाँ पे इसे ऑयल लगा के ही इसे बेल लूँगी। तो बिल्कुल उसी तरह से हमने यहाँ पे दूसरी पूरी को भी बना के तैयार करना है और सभी पूरियों को हमें इसी तरह से बना के तैयार कर लेना है। पूरी को फ्राई करने के लिए हमने इधर ऑयल को रखा है गर्म होने के लिए। तो पूरी फ्राई करने के लिए जो ऑयल है हमें थोड़ा गर्म ही चाहिए, क्योंकि गर्म ऑयल में ही हमारी पूरी जो है एकदम अच्छी फुली फुली बन के तैयार होंगी। तो हमारा ऑयल जो है अच्छे से गर्म हो गया है, तो इसमें हमने यहाँ पे पूरी को डाल लिया है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम टू हाई रखना है और जो पूरी फ्राई होकर थोड़ा सा ऊपर आने को करेगा तभी हम हल्का से इसे प्रेस कर देंगे, जिससे कि हमारी पूरी जो है एकदम फूल जाएगी। ये देखिए कैसे फूल रही है। ये लीजिए फ्रेंड्स, पूरी हमारी देखिए एकदम फूल गई। तो इसे हम एक साइड नीचे एक साइड में यानी अच्छे से ये फ्राई हो जाएगी, तब हम इसे दूसरे साइड में टर्न करेंगे। देखिए बिल्कुल इस तरह से। तो मैं यहाँ पे साइड में एक पूरी और डाल ले रही हूँ। हमें पूरियों को बार बार पलट के नहीं फ्राई करना है, बस दो बार में ही फ्राई करना है। यानी एक बार हम नीचे वाले में अच्छे से फ्राई होने देंगे, तब उसे हम दूसरे साइड में टर्न करेंगे और दूसरे साइड में भी अच्छे से फ्राई हो जाएँगी, तब इसे हम निकाल लेंगे। तो हमने उसे निकाल लिया है और देखिए इसे भी हम टर्न कर लेंगे। तो ये देखिए नीचे से देखिए कैसे अच्छे से फ्राई हो गई है।
तो बिल्कुल इसी प्रोसेस से हमें सभी पूरियों को फ्राई करके तैयार करना है। जब पूरी हमारी फ्राई होने के हल्का सा ऊपर आने को करे, तभी हम उसे स्पेचुला से ऐसे प्रेस कर देंगे, जिससे कि जो हमारी पूरी है अच्छे से फूल जाएगी। देखिए बिल्कुल इस तरह से। तो है ना एकदम फूली फूली पूरियाँ। तो ध्यान रखिए फ्रेंड्स, ये बार बार बिल्कुल भी ना टर्न करें, एक साइड में अच्छे से फ्राई हो जाए तभी इनके दूसरे साइड में इन्हें टर्न करें, जिससे कि दो बार में ही हमारी पूरियाँ फ्राई हो जाएँगी। तो बस इसी प्रोसेस से हमें सभी पूरियों को फ्राई करना है। देखिए हमने पूरी को डाला है, जैसे वो फ्राई होकर ऊपर आने को करेगी तभी हम उसे हल्का सा प्रेस कर देंगे, जिससे कि वो अच्छे से फूल जाएगी। तो बिल्कुल इसी तरह से आप भी पूरी बनाएँगे फ्रेंड्स, तो आपकी पूरी भी एकदम फूली फूली बनेगी और एकदम सॉफ्ट बनेगी। तो इसी तरह से हमने सभी पूरियों को फ्राई कर लेना है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, भंडारे वाली आलू की सब्जी और पूरी हमारी बनके तैयार है। तो आप भी यदि मिस कर रहे हैं भंडारे वाली पूरी और सब्जी को, तो बिना किसी देरी के आप भी इसे झटपट से बनाइए, उसका लुत्फ़ उठाइए। तो यदि मेरी रेसिपी आपको पसंद आए फ्रेंड्स, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और ऐसी आने वाली नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, इसके लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो आप भी बिना किसी देरी के इस भंडारे वाली आलू की सब्जी और पूरी को बनाइए और इंजॉय कीजिए। मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।